जय हिंद। आज हम sanskrit sahitya lekhika जो कि हमारे पीयूषम का चौथा अध्याय है, इसके ओब्जेक्टिव क्वेश्चन की चर्चा करेंगे। इसके ओब्जेक्टिव क्वेश्चन की चर्चा कैसे करेंगे? तो हिंदी भाषा में करेंगे। हिंदी भाषा में क्यों? क्योंकि हमारे एग्जाम में पीयूषम से जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हिंदी भाषा में ही पूछे जाते हैं। प्रीवियस वीडियो में हमने इसके पाठ की चर्चा हिंदी में कर लिया है, यदि आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर देख सकते हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। देखिए हमारा ऑब्जेक्टिव का पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है मैत्रेयी का दर्शन किस उपनिषद में मिलता है? मैत्रेयी का सॉरी मैत्रेयी का वर्णन किस उपनिषद में मिलता है? तो मैत्रेयी का वर्णन बृहदारण्यक उपनिषद में मिलता है। मैत्रेयी कौन थी? तो मैत्रेयी याज्ञवल्क्य की पत्नी थी और याज्ञवल्क्य उसको कैसे शिक्षा देते थे? तो आत्मतत्व की शिक्षा देते थे। दूसरा दूसरा क्वेश्चन है वरदाम्बिका परिणय चंबू किसकी रचना है? तो त्रिउम्बलंबा की त्रिउम्बलाम्बा की रचना है। और वो कौन थी? तो वो अच्युत राय की पत्नी थी, जो कि सोलहवीं सदी में सोलहवीं सदी में विजयनगर में विजयनगर के शासक थे। आधुनिक संस्कृत लेखिकाशु का प्रसिद्ध। देखिए ऐसा को, ये क्वेश्चन अब नहीं पूछा जाएगा, इस क्वेश्चन की जगह पर पूछा जाएगा कि आधुनिक संस्कृत लेखिकाओं में सबसे प्रसिद्ध कौन है? तो Pandit Kshama Rao, option number A Kshama Rao. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है ऋग्वेद में कितनी कितनी महिला ऋषिकाओं का वर्णन प्राप्त है? तो ऋग्वेद में 24 महिला ऋषिकाओं का वर्णन प्राप्त है। यदि पूछ दे अथर्ववेद में कितनी महिला ऋषिकाओं का वर्णन है? तो पांच, अथर्ववेद में पांच। शंकर चरित, शंकर चरित के रचनाकार कौन है? तो शंकर चरित्र के रचनाकार पंडित क्षमा राव है। और शंकर चरित्र क्या है? तो जीवन जीवन चरित्र है, किसका है? तो पंडित क्षमा राव के पिता का। कंपन राय की पत्नी, कंपन राय की रानी कौन थी? तो कंपन राय की रानी गंगा देवी थी। और गंगा देवी ने किसकी रचना की है? तो मथुरा विजयम की रचना की है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है आधुनिक काल की संस्कृत लेखिकाओं में कौन अति प्रसिद्ध है, यानी कौन अधिक प्रसिद्ध है? तो Pandit Kshama Rao, option number C. Next question हमारा है वनमाला भौलाकर किस काल की संस्कृत कवित्री थी? तो वर्तमान काल की संस्कृत कवित्री है। विजय विजयांका का काल किस शतक में माना जाता है? तो अष्टम शतक में माना जाता है। और कुछ लोगों का मानना था कि जो महाराज चंद्रादित्य थे उनकी पत्नी जो विजय भट्टारिका थी वही चंद्र सॉरी विजयांका थी। याज्ञवल्क्य अपनी पत्नी मैत्रेयी को किसकी शिक्षा देते शिक्षा देते थे? तो आत्मतत्व की शिक्षा देते थे, option number C. Vijay Bhattarika किसकी पत्नी थी? तो चंद्रादित्य की, अभी मैंने बताया Chandraditya, option number A Chandraditya. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा पंडित क्षमा राव द्वारा रचित सत्याग्रह गीता किसके दर्शन द्वारा प्रभावित है? तो महात्मा गांधी के दर्शन द्वारा प्रभावित है, ऑप्शन नंबर ए। कौन सी रचना? तो सत्याग्रह गीता किसकी रचना? तो पंडित क्षमा राव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है गंगा देवी का समय क्या था? तो गंगा देवी का समय चौदहवीं सदी था। गंगा देवी कौन थी? तो कंपन राय की पत्नी थी। याज्ञवल्क्य की पत्नी कौन थी? याज्ञवल्क्य की पत्नी कौन थी? तो याज्ञवल्क्य की पत्नी मैत्रेयी थी और वो उसे आत्मतत्व की शिक्षा देते थे। महाभारत में किस लेखिका का उल्लेख मिलता है? तो महाभारत में सुलभा का उल्लेख मिलता है। किसका? सुलभा का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है वर्तमान काल की संस्कृत लेखिका कौन है? वर्तमान काल की संस्कृत लेखिका तो गंगा देवी नहीं है क्योंकि ये तो चौदहवीं शताब्दी की है। विजयांका आठवीं शताब्दी, सुलभा, तो ये तो महाभारत के टाइम की है, तो Mithilesh Kumar Mishra, option number C. इसको बोलते हैं एलिमिनेशन मेथड। यदि आपको तीन ऑप्शन के बारे में पता है तो चौथा आप आंसर अपने आप खोज लेंगे। देखिए, याज्ञवल्क्य ने आत्मतत्व की शिक्षा किसको दी थी? तो याज्ञवल्क्य ने अपनी पत्नी मैत्रेयी को या आत्मतत्व की शिक्षा दी थी। सर्व शुक्ला सरस्वती किसने कहा है? तो डांडी ने कहा है। किसको कहा था? तो विजयांका को सर्व शुक्ला सरस्वती कहा था। ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा। देखिए, जनक की सभा में शास्त्रार्थ कुशल कौन थी? तो जनक की सभा में थी जो शास्त्रार्थ कुशला थी, अर्थात शास्त्रार्थ कुशल का अर्थ होगा कि जो शास्त्र में कुशल है, तो वो गार्गी थी जो कि शास्त्र में कुशल थी। अथर्ववेद में मंत्र दर्शिका कितनी ऋषिकाएं हैं? तो अथर्ववेद में पांच मंत्र दर्शिका ऋषिकाएं हैं। मथुरम विजयम, मधुरा विजयम किसकी रचना है? तो यह गंगा देवी की रचना है। और किस आधार पर है? तो अपने स्वामी अर्थात कंपन राय के मदुरई के विजय के आधार पर इसकी रचना की गई है। विशाल संस्कृत साहित्य किसके द्वारा संवर्धित है? तो कवियों और शास्त्रकारों द्वारा, इन दोनों के द्वारा संवर्धित है। अच्युत राय कहाँ के राजा थे? तो विजयनगर के राजा, ऑप्शन नंबर ए। अच्युत राय कहाँ के राजा थे? तो विजयनगर के राजा थे, ऑप्शन ए। और इसके पीछे का क्वेश्चन क्या होगा? ऑप्शन सी। लौकिक संस्कृत साहित्य में कवित्रियों में प्रथम कल्पा कौन थी? तो प्रथम कल्प जो थी वो विजयांका थी, option number C. Next question हमारा देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, आधुनिक काल की संस्कृत कवित्री कौन है? तो आधुनिक काल की संस्कृत कवित्री Pandit Kshama Rao, option number D. दक्षिण भारतीय संस्कृत लेखिका कौन है? शीला भट्टारिका हाँ, रामभद्रम्बा हाँ, देवकुमारिका हाँ, तो ऑप्शन डी सभी हैं, ये तीनों ही दक्षिण भारतीय संस्कृत लेखिका हैं। समाज में गाड़ी कैसे चलती है? अर्थात समाज में जो गाड़ी है वो कैसे चलती है, फिर समाज की गाड़ी कैसे चलती है? तो पुरुष और नारी से, नारियों से, पुरुष और नारी दोनों से ही समाज की जो गाड़ी है वो चलती है। यदि कोई एक ना रहे तो समाज का अस्तित्व लुप्त हो जाएगा। मैत्रेयी कौन थी? याज्ञवल्क्य की पत्नी, शिष्या नो, विशेषज्ञ नो। याज्ञवल्क्य की पत्नी जो थी वो मैत्रेयी थी, जिसे वो आत्मतत्व की शिक्षा देते थे। लौकिक संस्कृत साहित्य में लगभग कितनी कवित्रियों के पद मिलते हैं? तो लगभग 40 कवित्रियों के पद मिलते हैं। और कितने पद मिलते हैं? तो लगभग डेढ़ सौ पद मिलते हैं, डेढ़ सौ यानी 150। गांधी दर्शन से प्रभाव प्रभावित रचना कौन सी है? यानी जो हमारी पंडित क्षमा राय हैं उनकी कौन सी रचना गांधी दर्शन से प्रभावित है? तो सत्याग्रह, सत्याग्रह गीता जो है उनकी जो रचना है वह गांधी दर्शन से प्रभावित है। हमारा लास्ट क्वेश्चन देखिए, हमारा लास्ट क्वेश्चन है, कंपन राय का समय क्या था? तो कंपन राय का सदम समय सॉरी चौदहवीं शताब्दी था। ये हमारा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो चुका है। संस्कृत साहित्य लेखिका, संस्कृत साहित्य लेखिका का नेक्स्ट वीडियो में हम इसके सब्जेक्टिव क्वेश्चन की चर्चा करेंगे, वो भी हिंदी भाषा में, जिसे देखने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट सॉरी नेक्स्ट वीडियो में सब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ। धन्यवाद।